तो बड़ी जौनकारी आपको देदे सुगदेव गुगामेडी हत्यकांट से जोड़ी हुई बड़ी जौनकारी और आपको तस्वीरे भी हम आपको दिखाएंगे जहाँ पर देखे अब पार्थिव दे को रवारा किया जौरा अस्पताल से और थोड़ी ही देर में राजप टिवे स्क्रίν पर हम आपको दिखा रहा है, सुगदेव गुगामेडी हत्यकांट से जोड़ी हुई ये बड़ी जानकारी आपको दे रहा है और SMS अस्पताल के बाहर से आपको ये सीधे लाइफ तस्वीर हम TV स्थीन पर दिखा रहा है तो कल देर रात देखे पोश्ट मौटम हुआ है अब यहाँ पर देखे शव को रवाना किया जा रहा है तस्वीर सबसे पहले देखे हम आपको दिखा रहा है और देखे अब यहाँ से राजपूत सभाभवन ये पार्थिव शरीर पहुचेगा वही पर श्रधानजुली दी जाएगी सबसे पहले न्यूज 18 राजस्थान पर हम आपको ये तस्वीर दिखा रहे है जैपूर से ये सीधे लाइफ तस्वीर है पैत्री गाव गोगामेडी में ही अंतिम संसकार किया जुआएगा और कल भी हमने आपको तस्वीर दिखाई ती कल देर राथ पोश्मॉटम हुआ है और ये तस्वीर जैपूर से दिखा रहे है जादा जानकारी के लिए समाधाता रोशन हमारे साथ लाइफ जोड़े है रोशन हमने ये तस्वीर दिखाई टीवी स्क्रीन पर अब श्रव को रवाना किया जौ रहा है राजपूत सभाभवन पहुचेगा उसके बाद से पैत्रिक गाउं में ही अंतिम संसकार किया जौनकारी जो जो रवाना हो गई है और सीधी अब यह यह यहां पर राजपूत सवाभवन है पांच वर्त इस्तित यहां पर ले जाए यहां पर जा रहा है आप इन तस्वीरियों के अंदर देख सकते हैं यहां से इसके बाद में जो बताया यह जा रहा है कि जो भवाने निकेतन जो कॉलेज है वहाँ पर ले जाया जाएगर उसके बाद में जो चोमू रिंगस होते वे सीकर और जो हनमानगर इसके जो भादरा जो उनका गाउं है पैतरक गाउं वहाँ पर पाथिर दे को ले जाया यहाँ पर की कि जो सुगदेव सिंग गोगा मेडी है उनकी पाथिव दे को यहाँ पर ले जाया जा रहा है पुलिस की ओर से तमाम जो सुरक्षय विवस्ता हो ट्रैफिक जो डाइवर्जन हो ट्रैफिक मैनेजमेंट हो इस तरीके कि तमाम जो विवस्ताएं है वो के अंदर राजपूत सवा भवन जो है यहाँ पर पहुचने वाली है पुलिस की ओर से यहाँ पर जो एसकोर्ट यहाँ पर किया जा रहा है, एमुलेंस के अंदर सुक्देव सिंग गोगा मेडी है जो उनके जो चहाने वाले हैं, उनके जो परिवार के जो लोग हैं वो मंजली यहां पर देंगे इस तरीकी की यहां पर जो एक Pictures रखा गया एक तह प्रोग्राम यहां पर रखा गया हलांकि यह जो प्रोग्राम यह ने जा है इन ओज subscribe कर offenses देरी हो गई है यह देखिए एक घंटा लाकर जिस तरीके से कल जो घटना क्रम देखने को मिला कि प्रशासन और जो परिवार के लोगों के बीच में ये जो जो गतिरोध बना हुआ था वो गतिरोध यहां पर खत्म हुआ और आज जो है वो शांतिपूर्ण तरीके से यहां पर जो सुक्देव सिंग जो बोगा मेड रवाना होती हुई नजर आ रहे हैं इसके बाद से राजपूत सभाभवन रोशन उसके बाद से पैत्रिक गाव के लिए रवाना हुगा ये शव और कितना समय लगेगा पैत्रिक गाव पहुचने में और क्या ये राजपूत सभाभवन अभी जो पार्थिव देह ये जा सकता है कि पुश्पांजरी वो यहां पर यहां पर कर रहे हैं आप देख सकते हैं तस्वीरों के अंदर राजपूर समाज की तमाम जो नेता है जो युवा है वो यहां पर पहुंचे हैं लोगों में